नमस्केर सर जन शरोकार मंच पर चितिंड़ जी आपका हादिक स्वागत है तो यह अच्छा उसन है कि आज हम आपकी कुछ कवीताइं सुनेंगे स्वागत सरण बहुत बहुत धन्यवाद आदर्निय देवेंद्र जी जन सरोकार मंच के माध्यम से देवेंद्र जी ने जो मुझे अवसर दिया है कवीता पाठ के लिए तो श्रोताओं के लिए यह कवीताएं मैं प्रस्तुत कर रहा हूं पहली कलता है कई बार जन्मती हैं स्त्रियां जरई की तरह होती हैं स्त्रियां सभ्यता विस्तार के लिए उखड़ना परता है अपनी ही जमीन से रोप दी जाती हैं कहीं और तलाशनी होती है अपने हिस्से की धर्ती अपना आकाश गर्भस्त शिशु के रेंगते ही जन्म लेती है मां सहस्च धाराओं से उतरता है जीवन अम्रित धीरे धीरे कन्या पूझकों और शक्ति हुपासकों के बीच कई बार जन्मती हैं स्त्रियां करना पड़ता है अगिन असनान हर बार ये रही कविता कई बार जन्मती है इस्त्रियां आईए हम आपके सामने दूसरी कविता सुनाते हैं जिसका शिर्षक है राष्ट्र देवता राष्ट्र देवता की साम जब ठप हो गये थे कार्याले और कार खाने बंद पड़े थे शिक्षा के द्वार डर के मारे कांप रही थी संसद पसीना पसीना थी सरकारें कड़ा पहरा था देवालयों मस्जिदों गिरिजा घरों पर तब जागरित था राष्ट्र देवता हो भी क्यों ना बचाय रखनी थी देश की अर्थ व्यवस्था जीडीपी की साक भरना था पेट मानों से लेकर पश्वख्षियों तक उस पालंहार के लिए छलावा है शासन धोल की पोल है प्रशासन पाट देते हैं कोठली खेत खलिहान गोदाम नहीं सम्हाल पाती सरकारें जिनका श्रम जिनकी आस्था खुले आसमान के नीचे भीगता है आत्मसम्मान बिग जाते हैं सड़े अन और बनती है नशीली शराब नशा शराब का हो या कि मुफ्त खोरी का नुकसान दायक किन्त सावधान खुद्दार है देश का किसान नस नस में दोड़ता है श्रम और संभीत का नशा मत छीनो कुछ भी रहने दो इनके हिस्से की धर्ती और सांसों का आना जाना राष्ट देवता को समर्पित एक कविता और इसी क्रम में मैं आपको एक कविता सुनाता हूँ राष्ट निर्माता जी हां शिक्षकों के प्रति कभी चलना मेरे संग उस बस्ती के बीचों बीच बदहवास मिलेंगे मास्टर बशिस्ट बच्चों को सिखाते थे कभी संगहर्षों से क्या घबराना निधाल पड़े हैं बेधम बेधखल कर दिया गया नवकरी से एक अंतर राष्ट्री विद्याले ने कोरोना के नाम पर ये उसी दौर की कविता है लेकिन मुझे लगता है कहीं कहीं ये आज भी प्रासंगिक है ले चलेंगे गाउं के उत्तरी छोर पर मिलेंगे वहां खिचडी बालों आले फटी बनियान पहले शुकला जी मास्टरी के लिए ना जाने भरे कितने आवेदन परिक्षा शुल्क तक हजम कर गई सरकारें कोर्ट ने लगा दिया अस्टे बनते बनते रह गए शाही नौकर चलना उन अध्यापकों के भी घर चलना उन अध्यापकों के भी घर आजीवन जो नहीं पकड़े माउस सीख लिये है गुर आनलाइन पढ़ाने का महसूस करेंगे उनमें भी रोटी छिनने का भय है साधो आप ही बताईए किस मुह से कहूं शिक्षक साधारण नहीं होता स्रिजन और संभार उसकी गोद में पलते हैं बुरा हाल है राश निर्माताओं का विश्व गुर की ओर बढ़ते देश के बहुतेरे अग्रदूत छटपटा रहे हैं विराट भुजदंड में पूजी पतियों के तो यह हाल है बहुत ज्यादा राश निर्माताओं का आईए एक और कलता सुनाते हैं आपको दरिद्रता और इस क्रम में अंतिम कविता होगी दरिद्रता एक क्रम है जीवन से मरण तक का इस कविता में आप देखेंगे अभी अभी काटी गई ना भी नाल एक बच्चे की जैसे डिम्ब तोल निकलता है चूजा धर्ती का आवरन हटा अखुवाता है बीज अभी अभी युगल हंसों ने सुना सम्मोहक रुदन बलैया लेती मा किलकारियों से भरता आगन बच्चा देखता है उस वक्त अपने जीवन का सबसे सुन्दर सपना सच है कुदरत ने दिया है यह हक दुनिया के सभी बच्चों को बिना भेदभाव धीरे धीरे घुलने लगता है अपने परिवेश में समझना शुरू करता है दुनिया की अबूज पहेली बीतते भक्त के साथ छीजने लगता है जांगर उतरने लगता है चेहरे का नमक नोंचही भीट की तरह आसमय गिरने से पहले याद आती हैं कई आक्रतियां नोंचही भीट की तरह गिरने से पहले याद आती हैं कई आक्रतियां चित्र की नाई हावा में तैरने लगते हैं लोग मर गया था जिनकी आँखों का पानी पीछ पीछे घोपा था जिनोंने खंजर मदद के नाम पर उडाई थी हसी और तोड़ा था विश्वास रील की तरह वे भी आजा रहे थे खाया करते थे कसमे जो जीने मरने की दुनिया को अलविदा कहने से पहले याद आया एक श्लोक सर्वे गुनाह कांचनमा श्रयनती गुणों की पहचान धन से होती है गालों पर ढुलकते आशू मानु प्रार्थना कर रहे थे हे प्रभु न देना गरीबी अगले जन्म धधक रही थी चिता जल रही थी इच्छाएं आकांख्षाएं भस्म हु रहा था विश्वास आपसी सहयोब और सदभाव का अभी अभी श्मशान की दीवारों ने सुना चीपकार करती असीन बेदना गोस्वामी तुलसीदास जी ने ठीक ही लिखा है नहीं दरिद्र समदुफ जगमानी मुझे उसर्पदान करने के लिए जन्सरुकार मंच का मैं बहुत-बहुत आभारवित करता हूँ बहुत-बहुत धन्यवाद